फरस्ट फोल गुद मॉनिंग हुँ जाला रितिबा स्री आरेज कोटक प्राइमरी स्कुल माथी आपनू स्वागत करू छू आजे आपने तोरण आठनो विशय सामाजिक विग्नान एनो पार्ट साथ आबो होवा किय फेर फार तेनो भाग त्रोण जोवानों छे आपने बे भागमा ग्लोबल वर्मिंग ग्रीन हाउस इफेक्ट प्रुत्वी गरम केवी रिते थाई छे तेना कारणो पीपी एम एटलेके पार्ट पर मिल्यन अने ग्रीन हाउस ने असर करता जे वायू ओ छे तेना विशे आपने भणी गया हवे आ पार्ट मा आपने ग्लोबल वर्मिंग नी असरो तेना थी बचवाना उपायो अने परियावरण ने बचावा माटे नी जे वैश्विक निती चे ते हवे पनिशू सव पेला जो ये ग्लोबल वर्मिंग नी असरो चे आ ग्लोबल वर्मिंग चे जे प्रुत्वी चे जे गरम थाई चे तेना कारणी केवी केवी असरो अत्यारे थाई चे वनस्पती प्राणी दरेकना जीवन पर आना लिदे केवी केवी असरो थाई चे तो जो ये ग्लोबल वर्मिंग नी असर मात्र ने मात्र मानव ने पन प्राणी वनस्पती अने तेना जीवन पर पन पड़ी रही चे आ उप्रांत अन्य फेर्फारो पन थाई रही चे जेवाके वनस्पती नी उत्पती तेमनी व्रुद्धी नो समय औने आयूशयमा फेर्फारो आवी रही चे जे वनस्पती नी उत्पती थवानों जे चोक्कस समय गाडों हतो तेमा परिवर्त नावी गईू छे तेने जे व्रुद्धी एटले के तेनु जे वधवानों जे समय हतो एनु जे आयूश्य हतू एमा हवे फेरफार थाई गईो छे पक्षियोंनी अमुक जातियों लुप्त थई रही छे चेवी के चकली, गीद, कागडा आ बधी जातियों छे हवे अमुक तमुक ज रही छे बाकीनी हवे नाश थवा लागी छे हीमालाईनी 2000 हीम नदियों पिगडी गई छे छे हीम नदि एटले के जे बरफ्ती बनेली हती एवी नदियों गर्मीना कारणे पिगडी रही छे केटली नदियों 2000 हीम नदियो चेला, दस वर्ष मा दुषकार, वावा जोडा, अती व्रुष्टी, अनि पूर्णी मात्रा, अटली के पूर्णू जे प्रमान चे, ते वधी रह्यू छे अपने, गणी वार अपने जोयेची, छेला, अपने जोयूतू, केदार नाथमा, पूर्ण आव्यूतू ते, वावा सोडा, पन दर वर्षे, वावा जोडू छे, ये आववानू छेवी, आगाही दर वर्षे थाई छे, समुद्र तटे, बरबर, अती व्रुष्टी हवे गणू बदू नुक्सान थई गईू, अती व्रुष्टीने कारणे, तो आवा चेला, दस वर्षमा, आबद्धी परिस्थिती चे, एनी मात्रा चे, एवधी रही चे, जियां, वर्षाद वधू पड़तो हतो, त्यां तेनी मात्रा ओची थई गई छे, जियां, पेला, वर राजस्थान औने दुबई मा भारे वर्साद, राजस्थान औने दुबई एवा स््थड़ों छे, रोनविस्त़ार धराव ता स्थड़ों छे, माटे त्यां वर्सादनू प्रमान केवू हो उए, ओचो हो उए, एना बद्लामा केवी परिस्थिती सर्जानी, के अनि दुबई मा भारे वर्साद थयो अनि चेरा पुंजी मा अना व्रुष्टी एटले के खुब ओचो वर्साद अत्वा नही वत वर्साद पड़ियो चेरा पुंजी यवू स्थड़ छे के तियां सवती वधारे वर्साद पड़े छे एवू एस थड़ छे तो तियां अना प्रोटीन आपे छे तेवा कठोलनु उत्पादन ओचु थाई गईू छे जमीनमा पाणीनु स्तर छे ते घटी गईू छे जे कुवा चे ए उन्डाने उन्डा उतरता जाई चे एनु पाणी हीम नदी पिगडवाती समुद्र जड़नी जे स्तर छे तेनी व्रुद्धी थाई रही चे तेले के उच्चु आव तुझे रही चे अन्ने समुद्र काठाना जे दोवान नु स्तर छे ते वधी रही चे हीम नदी पिगड़े एटले एनु पाणी क्या जाई समुद्र मा अनि समुद्र मा पाणी जवाती समुद्र नी पाणी नी सपाटी चे ए उची आवे चे ना कारणे समुद्र काठाना विस्तारो डूब मा जाई आ ग्लोबल वर्मिंग ना कारणे जे तापमान वधी रही चे प्रुत्वी उपर ए तापमान वधता मानसो डिहाइड्रेसन अनि कू पोशन नो शिकार बन छे कू पोशन नो भोग बनवा लागिया चे डिहाइड्रेसन जे पाणी नी कमी ने कारणे थाई कू परसेव आवो नबलाई लागवी चक्कर आववा एवू थाई अनि कू पोशन लेके व्यक्ती जे ते व्यक्ती ने कू पोशन नो शिकार बने जन्मतीज तेनामा तेना अंगोमा कोईज पन जातनी शक्ती ना होई एटलेके योग्य पोशन एने एनना माताना गर्भमा मढ़्यू न होई तेवा बालकोनू हवे जन्मत है रह्यो चे रुतू चक्रमापण परिवर्तनावी रह्यो चे शियाडा औने उनाडानी रुतू औनी लाक्षन इकताओ हवे बदली रही चे कणिवार आपने जोये चीए कि शियाडामापण उनाडा जेवी चोमासामापण उनाडा जेवी स्थिती सर्जाई रही चे गुजरातनी चे दरियाई सपाटी छे ते 25 सेमी जिटली वदता जमीन नी खाराश वधी रही चे खेत उतपादन्मा पन सतत नी सतत घटाडो नोंधाय रहीयो छे पेला जेटलू उत्पादन अवे खेतीमा आउत्तू नथी कोलेरा, डेंग्यू, मेलेरिया, यलो फीवर, स्वाइन फ्लू, वगेरे रोगोनु प्रमाण वधी रयू चे चामडीना केंसर थवा एपन ग्लोबल वर्मिंग नीज एक इफेक्ट छे मालदिव, बांगलादेश, फिलिपाइन्स ना जे टापू ओछे, वैस्ट इंडिजना टापू, ओस्ट्रेलिया खणना जे काठाना विस्तार छे एहवे डूब माँ जवा लाग्या छे ग्रीनपीस संस्था मुझब, इस विसन एक्विस सो मा गुजरात मा वस्ता आशरे 55 लाख लोकोनू स्थळांतर करवू पडशे, कारणके जग्याज गटी जासे दरियाई सपाटी उची अववा लागी छे वेश्विक तापमानना वधाराना लिदे, फूलो छे पोतानी सुगंद, पोतानी खुश्बू, गुमावी रहियाँ छे, नाश पामी छे अने मधुपूला पन तेना कारणेज, अवे नाम शेश थई रहियाँ छे अवे, ग्लोबल वर्मिंग छे, तेना थी बचवा माटे, आपने केवी उर्जाना उप्योग करो जोईये तो के सौर उर्जा, पवन उर्जा, भरती ओट उर्जा, आ बधा जे बिन परमपरागत स्त्रोतों छे, तेनों उप्योग वधारों जोईये आ उर्जाना बिन परमपरागत स्त्रोतों ना नाम छे, खास याद राखवाना छे सोर उर्जा, पवन उर्जा, पवन सोर उर्जा, अने भरती ओट उर्जा आना कारणे विजडी सोर उर्जानु विद्यूत उर्जामा पवन उर्जानु पन विद्यूत उर्जामा भरती ओट द्वारा पन विद्यूत उर्जामा रुपांतर करी अने आपने विजडी मेडवी शक्किये छिये हवे जो ये ग्लोबल वर्मिंग थी बचवाना उपायो ग्लोबल वर्मिंग थी बचवाना उपायो इमा आपने शू करी शक्ये तो के CO2 उत्सर्जन करना रा CO2 एटले के कार्बन डायोकसाइड कार्बन डायोकसाइड उत्पन करना रा जे स्त्रोतों छे तेनों उप्योग घटाडी देवो जोईए व्रुक्षार ओपन करवू व्रुक्षो नू जतन करवू जंगलों कपावा न जोईए अनि वनीकरण थीज वनीकरण एटले के वदारे पडता व्रुक्षो वावा थीज कार्बन डायोक्साइड नू प्रमान ओछू थशे शा माटे कारण के व्रुक्षो ज एवा चे के जे कार्बन डायोक्साइड वाईू छे एपो ते ग्रहन करे चे अनि ओक्सिजन वाईू बहार काडे चे एटले व्रुक्षो नू वधारे पडतु जतन करवा मावे वधारे व्रुक्षारो पन करवा मावे प्लास्टिक नी बेग नो उप्योग करवाना बदले, कापड नी बेग नो उप्योग करवो, जे थी करीने आपने आ ग्लोबल वार्मिंग चे एनने ओचु करी शकीए खातर अने जन्तु नाशक दवावनो विवेक पूर्ण उप्योग करवो, घणिवार एवु बनतु होई छे, के खेतीना पाको ने जे अमुक कीटको छे, ते एनने नुकसान पहुचारता होई छे माटे जन्तु नाशक दवाचे ए छाटवी पडती होई छे, तो गणिवार एवु बने छे, के ए दवानो वधारे पडतो उप्योग थाई जाई छे, माटे जे वनस्पती छे, के वी बने छे, जेरी बने छे अने एनने आपने खावा थी आपने बिमार पडता होई ये छी है, तो आ जे दवाचे एननो विवेक पूर्ण उप्योग करवो, खातर माँ बने तिया शुदी छाणियू खातर छे एनोज उप्योग करवो, रासा एनी खातर नो उप्योग टाडवो लिलो पडवास औने छाणियू खातर छे तेनोज उप्योग करवो, लिलो पडवास औने जे छाणियू खातर छे एना उप्योग थी आपने परिया वरणने जाडवी शक्ये, समुद्रमा लोह कणोनो चंटकाव करवो जोईये, जेती प्लेन कटन नामना जे तरल जीवोच तेनोज विकास थाई, अने ते प्रकाश संचलेशन नी क्रिया माटे कार्बन डायोकसाइड नो उप्योग करता होवाती गलोबल वर्मिंग थी बच्ची शकाई छे घर उप्योगी साधनोनो विवेक पूर्ण उप्योग करवो, त्यार बाद सजीव खेतीज अपना वी लिलो पडवास छाणियू खातरजे में वाद करी ते मुझब, तो साथे साथे पशुओना खोराक मा बायोटिक भेडवा, ते थी पशुओना जठर मा आपने आगाव पशुओ छे ये उच्छवास मा आने चयापचे नी क्रियादवारा चवुद करोड टन मिथेन वाईूनो उच्सर्जन करे छे, चो पशुओना कोराक मा बायोटिक भेडवा मा आवे, तो पशुओना जठर मा जे मिथेन पेदा करता जे बेक्टेरिया छे, ए अंकुष मा आवी जाई, खर उप्योगी साधनों छे एनो विवेक पूर्ण उप्योग करो जे वाके, वोशिंग मशीन, एसी, फ्रीज, वगेर एनो उप्योग छे, ते मरियादित प्रमाण मा जे करो, जेती आ गलोबल वर्मिंग छे, एना थी आपने बची शकाई, परिवहनना साधन जे वदारे उप्योग थाई, तेम तेना जे पेट्रोल नो एनो जे धुमाडो ने बधु बार निकडे, जे दहन प्रक्रिया थी, तो एना कारणे पन आ गलोबल वर्मिंग नी असर थाई छे, तो आनो विवेक पूर्ण उप्योग करो जोईये, जे थी वातावरने दुश ततु बचावी शकाई, इको फ्रेंडली कागण नो वप्राश वतारवो, वस्ती वृद्धी अटकाववी, इको फ्रेंडली कागण एटले के, इवा कागण के जे परियावरने नुकसान पहुचारता न थी, विजडी नी बचत माटे हवा उजास, कुद्रती रिते उपल बने तेवी व्यवस्ता करवी, मकान घर एवी रिते बांधू आके जेती, कुद्रती रिते जवा उजास मडी रहे जेती, आपने जे इलेक्ट्रिक साधनों छे, तेनो वप्राश ओछो करवो पडे, पेट्रोलियम पेदाशो नो विवेक पून उप्योग करवो, कुद्रत बाजू छोड, व्रुक्षो, वगेरेनो उचेर करवो, पाणी नो करकसर भर्यो उप्योग करवो, वर्सादी पाणी जे वर्सादनों पाणी छे, एनो संग्रह करी शकाई, तेवी व्यवस्ता गोठवी, अने पेट्रोल डिजल करता, सीएन जीनो वप्राश वथार्वो, क आपने एवा रेठान बनावुवा जोईए, के जेती आपना घरमा पूर्तु हवा उजास मडी रहे, औने विजली नी बचत थाई, जेती विजली नी बचत थाई, तो गलोबल वर्मेंग छे, एने पन आपने पृत्वी ने नुक्सान न करिये, गलोबल वर्मेंग नी अस उप्योग थाई छे, जे तमे लोको वधारे पड़ता, जे चोपडा मा जे कागड छे, ते फाडी ने फेकी देता होई छो, तेमा तेनु नुक्सान करता हो छो, औने पेज नो बगाड करता होई छो, तो तमने ख्याल छे, के आ जे कागड छे, एने बनावा माटे केटली वस्तु जोईये छे, तो जुओ, मानवद्वारा जे कागड नो उप्योग थाई छे, ते एक टन कागड बनावा माटे, चुम्मा लिसो किलो वट जेटली विजडी जोईये, त्री सजार लिटर जेटलू पाणी जोईये, औने अग्यार व्रुक्षो कापी, एना लाकडा नो मावो बनावी, अने एटली वस्तु थाई, पेगी त्यारे एक टन कागड बने छे, अने आपने एवा अटला अमुल्य कागड नो आपने दुरोप्योग करिये छिए, तेने वेस्टेज गणिये छिए, साव, नकामा गणी ने आपने फाडी ने फेकता ओईये छिए, जे खुबज खराब बाबत केवाई, तो हवे तमेलोको पन तमारा चोपडाना पेज नो बगाड नहीं करो, एटलू समझतो हवे तमने आवीज गई हशे, के अग्यार व्रुक्षो एक एटला उप्योगी केहवाई, एक टन कागड माटे, खणा अटलू पाणी अने आटल पुल्य कागड बने चे, तो आपने कोई हवे कागड नो दुरुप्योग करीशू नहीं, अने तेनो बगाड करीशू नहीं, हवे जो ये परियावरणनी बच्चावा माटेनी वैश्विक नीती, मानव चे ते पोतानी प्रवरुत्तियोंनी कारणे परियावरणनो प्रियावरणनी नुकसाननी जे समझ चे, ए समग्र विश्वने समझावता, इस्विशन 1922 मा, स्वीडनना पाटनगर, खासी आदराग चो, स्वीडन देश, तेनू पाटनगर, स्टोक होम खाते, परियावरण बचावा माटेनी बेठक मडी, अनि त्यार बाद, ब्राजिलना रियोडी जानेरो, त्यां प्रुत्वी सम्मेलन मडियू, त्यां पन एक बेठक चे, ए योजवा मा आवियू, के परियावरणनी बचावा माटे हवे शू करवू जोईये, मानवे तेनी केवी केवी प्रवरुत्तियों छे, ते अवे अट काववानी जरूर छे, ग्लोबल वर्मिंगे, संदर बे, विश्वस्तरे, डिसेंबर 2009 मा, डेन्मार्क नी राजधानी, खास याद राग जोक्यानी राजधानी, डेन्मार्क नी राजधानी, कोपन है गनमा, एवु नक्की करवामा आवियू हतु, के विक्सित रास्ट्रो कार्बन कट स्विकारता न थी, विक्सित रास्ट्रों एटले, अमेरिका, चीन, रशिया, फ्रांस, आब दा विक्सित रास्ट्रों केवा, एटले के इक खुब विक्सित छे, जरे आपनों भारत देश छे, ते विकास शिल्मा आवे, एटले के अजे यहनी विकास नी प्र सर्जन घटाडवानी जे नीती छे एने हजीस विकारता न थी अने चे विकास शेल रास्ट्रो छे एक ग्रीन हाउस ने असर करता वायू उत्सर्जन घटाडवा माटे दबान करी रहिया छे के जे वधारे पड़ता जे विक्सीत रास्ट्रो छे एमा एक व्यक्तिन ने खाली बाहर जाओ होई तो पण एपो तानी कार लेईने जता होई छे नजीक ना स्थड मा जहू होई तो पण विदेशों मा घणिवार एवू बने छे के चर्च मा तियां चर्च नू वधारे महत तो एटले चर्च मा बदा जता होई तो बहार आख़ू पार्किंग चे भराई गयू होई एम ताई क्या हा आया तो खिटला बदा मानसो होसे अंदर जाईए तो बदा हाँ साव ओचा मानसो देखाई शा माटे तो के बदा पोतानी परसनल कार लेईने आविया होई छे छे बदा जे वायू चे एनो अपने बचाव पन करी शक्किए तो आ विकसित रास्टरों मा आवी स्थिति जे तो विकास चेल रास्टरों एवू दभान करी रहा जे के ग्रेन हाँस ने असर करता जे वायू उत्सर्जन चे ए घटाडो विकास चेल देशों ना विकास माटे 100 अबज डोलर सहाई आपवी एवु नक्की करवामा आवियो अतु अने आ बेठक मा पिस्तालीस देशों ना ओगन साइं छेटला संचोधन पेपर्स द्वारा विश्वना नेता ओने बदलाती आबो हवा माटे गंभीर पने विचार करता करवामा पन आविया हता विद्यार्थी मित्रो तमने क्याल चे विश्वमा दरेक नागरिक चे एक एटलो कार्बन वायू छोडे चे तो के विश्वमा सरेराश नागरिक 4.5 मेट्रिक टन कार्बन वायू छोडे चे जेमा भारतनो नागरिक चे ते वार्षिक सरेराश 1.2 मेट्रिक टन कार्बन छोडे चे अन्य विकास सिल देशो तो गणो ओचो कार्बन वायू छोडे चे तेमना विकास माटे मोटा पाया पर छूट आपवी जोईए जारे अमेरिका जेवो जे देश होई एना उपर नियंत्रन लादवू जोईए शा माटे कारण के अमेरिका जेवा देश मा त्यानो प्रत्येक नागरिक 20.6 मेट्रिक टन कार्बन वायू उत्सर्जन करे चे एले के आटलो बदो आनो उप्योग करे चे अने जेना कारणे ज प्रुत्वी पर ग्लोबल वर्मिंग सर्जायू छे क्लाइमेंट चेंज थी खणी बदी विनाशक असरो थई शके चे अने एने बचावा माटे योग्य पगला लेवा खुबज आवश्यक बन्या छे विद्यार्थी मित्रो आ पाट आपने जो आ जे परियावरण माटे भईजनक स्थिती केहवाई हो आटलो कारबन वाई उच सर्जन करे तो परियावरण चे एना माटे किटली भईजनक स्थिती केहवाई आने बचाववा माटे आपने व्रुक्षो वाववा जे बिजी जे इको फ्रेंडली कागण चे एनो उप्यों करवो वर्सादी पाणी चे एनो उप्यों करवो आबदू करवो खुब जरुरी चे जे ग्लोबल वर्मेंग थी बचवाना उपायो करवाज पढ़ शे नैतो एक समय एवो पन आउशे के प्रुत्वी पर मानसनु रहवू अशक्य बनी जशे सारू विद्यार्थी मित्रो हवे आपने फरीती नवा पार्ट साथे मढ़ीशू आ पार्ट छे ते अहीं समाप्त थाई छे पूर्ण थाई छे आव वीडियो लाइक एंड शेर करवानू बुल्शो नहीं फरीती नवा आठमा पार्ट साथे मढ़ीशू त्यासुदी आउचो हवे नाइस टे ते तेंक्यू फोर वचिंग